नमस्कार में मुलसुंखान दिन्भा की खबरों में सबसे पहले डालती है नजर आजके मुखे समाच्छारों पर ऐसाफ़ा का धर्णा खजमत है जिल्दार के माध्यस्ता से हुए बारतस सफल और सपाय किराये पर बने सहम थी नुवर पुलिस में 720 पोवेदेशी शराब के जब आरोपी मौपे चेखारा थी राट्री क्लब के और से रगदाय शिविका यूजन एफ सुपचास यूनिट प अब खबरित पिस्तार से शिर्गर चौकी के पास SFI का चल रहा धर्णा रठार में दिनाखर का समाप्त हो गया तहसिल्दा कारियल में चात्रप नजदी डीटियों और नीजी बसंचालकों के प्रतिनीजियों के हुई वारता सफ़र रही और तहसिल्दा ने धर्णा सल पर पहुँच अंशिन कारियों का अंशिन तो गवाया और धर्णा समाप्त हो गया वारता में मुडा गाउं से टाहूं तक आच रुपए के रहा वसूलने पर सहमती बनी नीजी बसंचालकों के खिलाफ एस्टाफाई का चल रहा धर्णा आस तहसिल्दार की मध्यास्ता से हुई वारता के बाद खत्म हो गया तहसिल्दार कारियालि में टीट्यो प्रतिनी थी एहमविया राजिंदर सिंग बस ओपरेटर से रवी पांडिया राजी मिधा रमेश बजाज सुरेंदिश शर्मा मोहलाल प्रताप सिंग एडवोकेट और बारसंग अध्यक्ष जितिंदर सारस्वत के मध्यास्ता से हुई वारता में सहमती बनी और वारता सफर रही दरसल मुंडा गाउं के चात्रे स्फाई के बेनरतले किराया वसूली को लेकर अंदोलित थे वे किराय में छूट की मांग पर अड़े थे बारसंग अध्यक्ष जितिंदर सारस्वत ने बताया कि सर्व सहमती से हुए निर्णे में स्कूल कॉलेश आने के लिए मुंडा से आठ रुपई किराया टाउन तक लेने पर सहमती बनी और जंक्शन आने तक अधिरिक्ष पांच रुपई किराया वसूलने पर सहमती बनी ह इसके अलावा कॉचिंग सेंटर आने वाले विद्यार्थियों के लिए आईकार सहित बस ओपरेटर द्वारा सत्यापन के बाद आठ रुपए किराया लेने पर सहमती चताई कई है वहीं वारता के दोरां यह भी तैकिया गया कि यह किराया के वल पूल कॉलेश आने जाने वाले विद्यार्थियों पर ही लागो हो का यदि विद्यार्थी नीजी कारे के लिए आवागमन करेगा तो उसे निर्धारित किराया ही बस तंचालकों को देना हो का इसके अलावा आगे के लिए किसी भी तरे क्या नावशकान दूलोन और विवाद की जम्यदारी उपस्ती चात्र प्रतिनिधियों को दी गई वारता के बाद तैस दिल्दा धर्णा सल पर गए और चात्रों को जूस पिला कर उन्चन तुलवाया इसके साथ यह सफाई का धर्णा खत्म हो गया पिछले अठाना दिन से मुंडा गाउं के चात्रों का और बस ओपरेटर्स का अपस्में किरायकुले के विवाद चल रहा था चात्र अमन अंसन पे बैठे थे बस ओपरेटर अपनी उस पे मांग पेड़े हुए थे आज सिन्दार जी के उफिस में समज़रता वारता हुई जिसमें बस ओपरेटर्स की तरफ से रवी बद्वा, राजी उमिडा, रमेश, बजाज और चातिरों की तरफ से सुरिंदर जी शर्मा मोंगाल जी और बस ऑपरेटर्स के परताब सिंग जी सेका होता है डूगेट हम लोग सारे शामिल हुए उससे अमल में सरव समती से सैमती बनी कि भी मुंडा से जो चात्र अन्मानगेट आएगे उनको आट रुपे किराये का मुंतान करना पड़ेगा छ किसी आंदों को आगे नहीं बढ़ने दे हम बस वाणों का साथ देंगे सैमती यह बस ऑपरेटर्स और अपने डीटियो साब के प्रतिनिती से रामसंदर जी एम वी आई और जितेंदर जी शार्वत एड़ोगेट बारसन के अध्यक्स और यह बस ऑपरेटर्स को रही है को स लुशी दिन कराया बस उड किया जायगा जिस दिन स्कूल या कॉलेज में छोटिया होगी उस दिन उनकी सिर्गण चोके पर बच्चे आममनचन पर लेकिन लेकिन आज परसासन तशीलदार जी नुत्रत में आज बैटके यहां जीतिंदर भाई साब एडवोकेट साब और बस उपरेटर प्रताब जी और हम सारून बैटके क्योंकि काफी लूग गर्मिक बज़े से बच्चे आमनसन पर बटें तो हमें इस बात की चिंता है भी कल को लुक्सान होजेगा तो बस उपरेटर पीजिए हमारा यहां तेया हो गया बी आठ रुपे क्राया देंगे शेर्ट के अपने मुंडा तक हमारी तैया हुई है जो आगे कब मेरवाले का टाउन तक का मुंडे का आगे मेरवाले का दस से ब्वे सेमारे का उसके अलवा जीस अगर वो जंक्शन जाएगा तो उसका पांच पर एक्स्टर क्रया देंगे तैसिलदार साब के सामने यह मुल्ख हमारी है यह में जीत हुई है विदार्थी जीता है प्रसासन जुका है हम लगातार थारा दिन से ऑन्चाज जीधसें चैस्तामान में और बेठे रहे निजीबसों की मनमानी के खिलाब यह प्रसासन जुका और तेषिलदार जी दवारा और प्रसासने का भदिकारियों दवारा आज विजार्थियों को कर्मिक अनसन और अंसन से और धने से जो विजार्थी पेढ़े जूस् पर रोक लगाने और तमाम जो समझाय थी हमारी मांग थी उन मांगों को तुरूंत समाधान करने की मांगी और आउर्लोटिंग जैसे साथ ने उन पर रोक लगाने के लिए और सक्त निर्देश दियें डीटियो जिला परिवन रिवाग को नोहर थाना पुलिष ने कारवाई करते हुए 720 पोवे देशी शराब जबत की है एसाई भनोत सभू के नेत्रेतों में नियौलकी फाटा के पास हुए कारवाई में बॉले रोकाडी से 720 पोवे शराब परामत हुए जबकि आरोपी अमर्चन मौके से फरार हो गया आरोपी अम कि अजया है वे इस तो मैं यहाँ साब और में खुझाबता ओजीप ओर्ड़का और रामका को ले रवाना हुए थे औरका रामका चे घश्क करते हुए नियोल की फांटा पर जैसे ही पहुंचे तो पियो साथ को सुतना मिली कई एक वैक्ती बुलेरो केम्पर में श्राब बरके नियोल की फांटा की ट्रफ आएगा जिसको पियो साथ में और आमने वहां नाकाबंदी प्रूप की नाकाबंदी द्वाने नाकाबंदी दस-पंदा मिंद के बाद में एक वैक्ती यहां बुलेरो केम्पर लेके आटावा दिखाई दिया इस पर उसको सामने नाकाबंदी इबावधी जाप्ता को देख फेर वो चुछा पांदी के तो दूरी तो गूमाने की कोशिश की जिस पर पूरी गड़ी गूमनी पाई उससे पहले अमपूंच नहीं कोशिच पर तो गड़ी तो करके वो बंदा फ्रार हो गया और जिस पर पहचान के उसकी कर दिए और का जाओं का अमर्चंब स्नोंप खूब राम जाती जाग है उसकी पहचान हो गई है और पूरी मोके पर गाड़ी को तब्जे में लेके तलाशी लेगी तो उसमें 15 गता गातन बरी स्राव मिली इसमें 720 पुईरा तन प्रेशी स्राव गेते मोके पर गाड़ी को ढट़ती तमनेप अमर्तिंगे खिलाब आज़र यह भ्योग दखिया गया और गाड़ी को तब्जे में भाड़ी को सब्जे में लेके है रख्टदान महादान इससी वक्तव्य को साकार करते हुए रोटरी क्लब हनुमानगर एकता मांच और इनरविल क्लब की और से विशाल रख्टदान शिविर का आयोजन किया खें शिविर में पुरोहित ब्लड बैंक श्री गंगानगर की टीम ने रख्ट संगरहन किया शिविर में योवाओ ने उत्साह से रख्टदान किया इस मौके पर ज्यादा से ज्यादा रख्टदान करने के लिए प्रेरित करने के साथ साथ रख्टदाताओं को प्रिशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया खें। वहीं रक्तिदान शिविन में पहली बार रक्तिदान करने वाली युक्ती भी काफी उत्साहिद नजर आ रही थी। ब्लड डोनेशन केम में रहुजित किया गया है। केम का उदेश है युवाओं को जागरित करना था ताकि यदिक सदिक लोग इस महाधान के अंदर रिस्ता है। इसके आयोजन के अंदर रिक्ता तो रोटी क्लब के सभी सदिशिक और इनर्मीट के सदिश्चों ने सके युग दान दिए। इसी के साथ सार यहां के खेल बेक लावियों में पूरा सभी लोग दिया। इसके आयोजन के अंदर करीम हम दिएर सु युणिट के रिक्ता हिटा करेंगे। यहां रोटी क्लब और एक्ता मंज की लाव सेजा। रॉट्टिदान सर्थ आयोजन किया गया है। रखत्तान महादान जैसे कि हम सभी जाते हैं कि रखत्तान से बड़ा अर्श के दिन कोई भी दान नहीं हो सकते हैं और लगातार प्रती वर्ष दो बार इस तरह का आयोजन करना और सेट्डरों के संख्या में लोगों किसे रखत्तान करवाना किसी को जीवन देना अर्टगान से बड़ा काम होनी सकता हूं नहीं सब अवीद कारे के लिए आयोजन को बहुत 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 दिवार देता हूं और आगे भी इसी तरह के आयोजन में रहता हूं आयोजन करते रहें ऐसी मेरी शुप काम में रहेंगे आज रोटरी कलव लगा जा रहा है, सबसे फुशी बात भी है कि रोटरी कलव हर साल कैम्प लगाता है और जो उर्ट के थाप में ब्लड होने से गाता है कि ब्लड बैंक पे ब्लड की शोट है इतनी जादा रहती है कि वो पूरती करना ऐसा मभव है जब मरीज को एक मरीज होता है जो चार क्लड चाही है और उससाथ देने वाला को पूं नहीं होता है तो ये के दो एक करवाश बाकि फिर नौटरी कलव की द्हारा ही लेते हैं पिर रोटी कलव है の ंदिक में रेगलर अजित जात रहा है सूरत के गुजरात में हुए अगनिकांट के बाद सरकार ने आउजने की घटना से निपटने के लिए इस तरह की घटनाओं को लेकर पहले से तैयार रहने के लिए अलट रहने को कहा है गुजरात के सूरत में हुए अगनिकांट जैसी आपात अस्तिती से निपटने के लिए संपून बंदवस्ट पून करने के लिए राजे सरकार के निपटने के तरीके भी बताए वही अगनिशमन कर्मियों ने अगनी सुरक्षा का डेमो कौचिंग सेंटर सहिद कई स्थानों पर किया है ऐसे में विवस्ताओं की जांश कर अब तक विभाग द्वारा 11 नोटिस दिये गए है और नियमानुसार अगनी शमन विवस्ताइं करने के लिए कहा गया है अगनी शमन अधिकारी अशोक शर्मा ने बताया कि आग जने से निपटने के लिए अलट रहना जरूरी है बताया साथ को माधियम से लेटर वेजया है कि जितने भी सथान रहे हैं इनसे माध्याल इस्टिक आम पर लिए इनसे बुरू अजरूरी दिस्टिक के लिए है तो महाँ पर यहां पर जो फायर की उपकरन थे अभी चार मेने पहले उनको रिफिलिंग किराया उस पर पाई पे कटी हुई थी और चलाने लगे तो पाई के बीच में से चलने लगा तो इस तरी कंपनियां के अगलती सिर्फ पर्ची लगा कि उनको चालू कल देती हैं काभी बड़ा हास् यह रिफिलिंग करने वाले हैं या फायर के हैं जो उनको भी पर पाउन लगाई जाए जाज करवाई कि फिर उनको आगे उस कारवाई करें की गई है गर्मी की बड़ती असर को देखन हुए के लिख दिनों दिन बढ़ रहा है ऐसे में लूताबघात के मरीजों की संख्या में बढट होतरी होई है गर्मी के बढ़ती असर को देखते हुए लूताब घात के मरीजों के लिए जिलास्पताल अस्थित ट्रोमस सेंटर में अलग से वाड की व्यवस्ता की गई है जिसमें दस बैड लगाने के साथ साथ कूलराधी की व्यवस्ता करवाई गई है टाकि लूताब घात के मरीजों को तुरंद प्रयाभाव से इलाज मिलने के साथ साथ उनकी समूचित देखरेक संबब हो सके अत्यादिक गर्मी को देखते हुए पिमों साथ ने हमारे राज के किस सालमानगा टावन में एक लूताब का ह्थ वाड की व्यवस्ता की गई है जिसमें लग मेंगे 10 बैट लगाए गहे हैं अतिदीक गर्मी को देखते हुए O.R.S. पिपहादीक व्यवस्ता की गई है इस परकार की उसेस विष्टा एक इस मोसम को देखते हुए इसमें की बैंकर, लू, ताप, इत्यादी आता है, इसमें टेंपरेसर बोडी का बहुत अधिक हो जाता है, पानी की कमी आ जाती है, डियाइडेशन की वज़े से उसे दोरे पढ़ने लगते हैं, तो इन सब से बच वार्ड खुला गया है, जो ट्रोमा सेंटर के अंदर ही एक उसेस वार्ड है, इसमें टाप बाद से इसे समोधित किया गया है, उपने त्रंग हो देने भी, मिस्टर मंजीश सर्मा ट्रोमा इंचार्ज मियां साथ में, इको भी इसकी जुवारी सोंपी गई है, दो, तीन अ दर्ज करवाया है, पाक्षट अनिल किच्टे ने, किच्टे टाउन धाना में संदीप सोनी के खलाफ मानहानी का मामला दर्ज करवाते हुए बात आया कि कुछ माह पहले, फोन पर हुई बात जित को आडिट कर, संदीप सोनी ने आडियो वार्यल की है, इस समन्मन में टाउ पाक्षण सिकायती है, उसने नगर परिशद में अधिकारियों, करमचारियों, ठेकेदारों, लाफ सेकड़ों सिकायते कर रखिये, आज से चार पाज मेंने पहले तक उससे मेरी वो मुझसे नगर पालिका से समद्दी जानकारी लाने के लिए फोन करता था, इसी दुरान म लोगों की सभी बातें फोन पे टैप करता है, उन्हें सेव करके, और अब जब दो चार पालिका की जानकारी जाने से, तो उसने मेरे साथ रंजिस रखने लग गया, और मेरे से आज से चारपाज मेहने पूरू हुई जो बात थी, उसको उसने उस ओडियो क्लिप को बीच म के लिए दवाब बना रहा है, उसके लिए मैंने उसे उसके खिलाब मुगदमा दर्ज किया है। स्टूडेंट्स के केरियर को ध्यान में रखते हुए विभिन प्रकार के कोर्सिस करवाए जाते हैं। स्टूडेंट्स के लिए केरियर गाइडेंस सेमिनार आयोजित करवाता है। सूसर्जित लेबरेटरी, प्लेग्राउंट तथा ट्रांसपोर्ट आदी की सुविधाएं उपलब्ध हैं। श्री गंगनगर के बंजुवास निवासी बुराराम कुटर गोर्देया सिंग ने पुलिस गाड़ द्वारा दुर्वेवार और अप्रानित करने की समद में अधिकारी पुलिस महाने देश एक मानम अधिकार को पत्र भीच कर मामले की जाच और निया दिलाने की मांग की हैं। वो पुलिस गाड़ के लिए भरोसा दिलाया गया और पुलिस गाड़ कार्ट दे गई। लेकिन पत्री की वज़े से लगातार इलाज की जरूरत है और सुनवाई नहीं होती। इसी तरह से उससे एक बर विकानेर भी ले जाया गया, वहाँ पर भी इलाज पुरा नहीं करवाया गया और अपमानित शब्दों के साथ उसे वापिस ले आए। बुराराम के चाथा ने बताया कि बुराराम की तबियत जादा खराब है, उसका वज़न भी पहले से बहुत कम हो गया है। यदि उसका इलाज नहीं करवाया गया तो उसकी मौत भी हो सकती है। उनके अनुसार पुलिस के गाड़ उनकी बात नहीं सुन रहे जबकि जेलर सहयोग के लिए तैयार है। और पुलिस का जोड़ करूए तो आए मेरे तो जेल से मिले है, तो उसने का कि हम धर्द बहुत बहुत जाद हो रहे है। साथ किलो जोजन से पैंटीस कोलो जोजन आ गया है। तो जेल से बेजते हैं हमारे तो गार्डन अव लीजाते हैं वह बढ़ती नहीं कराती है। वहाई सक्शियू बार्टर आ रहे हैं पर प्रविंग करेंव हैं इस वक्यांटाश आते हैं वेर्ष एज़ियं दर्खास अधिन हमारी तर्कास दी होगाई वहारी सुनोब नोहर में संत निरनकाली चायटिबल वांडीशन की और से रखतेदान शिविर का अधिया गया शीवर में सेवा दिल सदर्चो सहित निरंकार्गों ने उट साह से रखतेदान किया, इस अब सब पर ससंग का भी आल बोचन हुआ, शीवर में जिलाइस पतागी के टीम में रखते संग रहा किया। शीवर में शीवर में जिसमें काफी तदाद में सेवतर के विलेंटी और सेवाइन दे रही है, रकादान देने मादों कि आपने देखा है काफी दैन लगी हुई है, और साथ-साथ ससंग का भी उजन होड़ा है, जिसमें हमारे जोर्में चार्ज मातमा शीरी दर्मपाल जी टकर जिनकी हंजोरी में यह प्रवर्म हो रहा है, और अब तक सत्तर यूनिट जो है ब्लड डोनेट हो चुता है, जो मामिदर मातमा गादी च्कित सलग ब्लगत संग रह किया जा रहा है, और भी आप देख रहे ह बस्टेंड ब्रेमी स्टोशन के अंदर भी ऐसा भी यान्त लाया गया, साथ साथ अपने प्रिक्ष रोपन भी किया गया, तो ऐसी समाधी कर रहे है, समाध के अंदर संग्रम कारी मंदल, ठेटेबल दौरा ऐसी कर रहे हो पे रहे हैं गाउ कर्णिसर टिवासी रणवीर सिंग के साथ जमीने वेवाद को लेकर मार्पिट हुई, जिस्ते बाद चोटिल हो गया, और सिलास्पताल में उप्चारा थीन है, बताया गया कि ठेकी की जमीन पर खंबे आदी को लेकर वेवाद में बल कर्ण सिंग द्वारा की गई मा चोटिल हुआ है, इस समझ में सदर पुलिस ने परचा पैयान ले है, पुलिस आगी की कारवाई में लगी है यह करणी सर का मामला है, रंदीर सिंग है जिसके साथ मारपिट की गई है, जो इलाज के लिए यह ताउन होस्पिटल में पढ़ती है, इसके परचाव जयान लियागी है, मलकरण सिंग जट्शिक ने मारपिट की है, जी कारन क्या बता है उसने, बरासते में कोई ठेका की ज कान के पास आई है बाई तरफ सिर्मी ज़े जामा मस्जिद में लगे कैमरे तोड़ने का मामला सामने हाया है जामा मस्जिद इंतजामी ए कमेटे के और से सम्मंग में टाउन खाना में रुपनगर के तेन युग को पर मामला तर्श करवाया है इशाकूर रशी ने बाताया कि शनिवाल की सुभा करीबन तीन बज़े मस्जिद के बाहर लगे कैमरे को तोड़ा गया फुपनगर के तीन युग अपराधिक खिस्म के हैं एक तारीक को सुभए तीन बज़ करके आठ मिन्ट के उपर तीन लोग मस्जिद के अंदर आये थे उन्होंने केमरे से चेड़ चाड़ की, केमरे को तोड़ने की क्रोशिश की इस लिए हमने थाना दिकारी को आज इसकी मुकदमा दर्ज करने अबावबत इसकी एप्लिकेशन देखर के आई हैं जमा मस्जिद इंतिजामिया कमेट्टी की तरफ से यह रूपनगर के हैं, तीन-चार आजमिया, पहले भी इस मामले में एक दो बार गठना हो चुकी है, केमरे लगाने नहीं दिए, उनी लोगों में से हैं, कुछ लोगी है, जो के बार-बार यह केमरे से चेड़ चाड़ कर रहे हैं, संदिकत लोग हैं यह पता नहीं, इनका पानी के व्यवस्ता करते हुए परहिंडे बान देखे, इस मौके पर सिया यह रूप कुमार ने संसाफी परियासों, खुशा रहा और गर्मी के मौसिन को देखते हुए पक्षियों के लिए पानी के व्यवस्ता को ज़रूरी बाता है इस दिग्री तापमान में इतने गर्मी को देखते हुए एक पास्ष्टन स्था द्वरा यह जो परिंडे लगाए जा रहे हैं यह बहुत अच्छा काम है यह हां हमारे प्रदीप पॉल जी गी समाधाता द्वरा इनको उला करके हैं परेकारी किया गया है एक सरानिय कारी है और इसमें हम परिंडे लगाके पानी डालेंगे जिसे पक्षियों को पानी मिले एक पास्ष जिसकी मुहिम सोला तारीक से जारी है कि हम जैसे हम सोचते हैं कि हमें भी प्यास लग रही है टमप्रेचर को देखते हुए वैसे हम चाहते हैं कि पक्षियों क पड़े इस प्यास की वजह से तो हम ताउन और जंग्शन के सभी एरियों को कवर करते हुए आज ताउन के थाने में हमने परिंदे लगाए हैं और यहां प्रदीप जी अरुण जी चोधरी ने इसके सार संभाल का जिम्मा लिया है और हमारी यही कोशिश है कि यह हमारी मुह के लिए इनको संभाल के लिए जुम्हारी दी गई है और हम पूरी कोशिश है कि पूरे मंगण में जल्दी 15 जिन के अंदर सारे एरियस को कवर कर लिया जाएगा जैसे जैसे टापमान बढ़ रहा है पचास डिग्री जोपर टैंपरेशर कोंच गया तो यह पक्षियों के बहुत ज्यादा जुरूरी है और हुए मुवारी आगे भी जारी रहे हुए वाजिस के सामधा समात हुए रोजाना देखते रहे हैं समाशार नमस्कार